आप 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 लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसिज यूट्यूब चैनल दोस्तों आपको राइट साइड में एक और लगो नजर आ रहा है जिसमें 24 4R7 टीचर्ज ओनलाइन लिखा हुआ है दोस्तों मैंने एक नया यूट्यूब चैनल शुरू किया है जिसमें अपने मुख्तली सब्जेक्ट के लेक्चर रेकॉर्ड करके रखे हैं जो आपके मुश्किल सब्जेक्ट हैं जिनमें आपका फैनेंशल अकांटिंग है जिनमें आपका introduction to programming C++ है जिसमें आपका introduction to computing जिसमें HTML और Java वगरा है उनके पूरे courses बना के रखे हैं तो मेरी सारी दोस्तों से आप लोगों से गुसारिश है कि आप लोगों ने जैसे मुझे virtual student support services में promote किया है और मुझे इसी तरह 24R7 teachers online में भी promote करें ज्यादा से ज्यादा मेरी videos को और अपना feedback दें ताके मैं और subjects के उपर भी lectures बना सकूं दोस्तों वहां पर आपकी सहूलत के लिए मैंने lecture रखे हैं आप उस channel पर जाए उसका URL है वो मैंने इस video के description में भी add कर दिया है और इस video के एक्टताम पर भी आपको वो नजर आएगा www.youtube.com slash teachers online for you उस पर आपको व ये वीडियो बनाने का जो मकसद है वो MGT 604 की मुझे बार-बार requests आ रहे हैं थी कि सर हमारा ये GDP समझा आ दें जो है Management of Financial Infitution उसका GDP No.1 आया हुआ है उस हवाले से है तो इस video बनाने का मकसद जो है वो फिरफ और फिरफ MGT 604 Management of Financial Infitution का जो GDP आया हुआ है उसके बारे में आपको आइडिया देना है कि आपने वो GDP कैफे बनाना है या उसके अंदर हम लोग ने क्या करना है तो चलिए हम लोग जो है अपने GDP की requirements को देखते हैं दोस्तों इसके अंदर हमें एक case दिया हुआ है और उसमें लिखा हुआ है Central Bank play a crucial role in the stabilizing the economy of the country by designing the monetary policy monetary policy affects the money supply interest rate and amount of credit that directly impact on aggregate output and inflation by analyzing the conduct of monetary policy of the state bank of Pakistan and other country central bank we can evaluate the conduct of monetary policy in the past can guess the future move requirement kya है is GDP की determining their strategies regarding monetary policy and then explain briefly how the application of monetary policy of European Central Bank differ from the state bank of Pakistan कै कैसे वो अपसमें डिफर है और क्या उनकी monetary policy है इस हवाले से हमने बताना है तो दोस्तों ये है हमारा GDP और उसकी requirement है तो चलिए हम लोग जो है इसके solution की तरफ चलते हैं दोस्तों इसके solution के अंदर मैंने फिरफ और फिरफ जो है कुछ पॉइंट्स लिख दिये हैं कि जब Central Bank of Pakistan, State Bank of Pakistan ये Central Bank of European Bank वो जब अपनी monetary policy बनाते हैं तो वो कौन सी जो से ट्रेक्टेजीज हैं वो उनको क्या है जी पॉइंट्स वो मैं आप लोगों से शेयर कर लेता हूँ One by One by One Stable pricing strategy के सबसे पहला जो मनेर्टी प्रीसी बनाने का काम है उसके इंदर जो दोनों बैंक है Insteune Bank of Pakistan & European Bank are 46 काम है यहां पर इंफ्लेशन वाली है तो वो क्या करते हैं अपनला जो इंट्रेृस ट्रेट եे banking का उसको काम कर देते हैं ताकि जो prices हैं वो ज्यादा high ना हो और उससे inflation वाली जो situation है वो create ना हो तो जब वो monetary policy बनाते हैं तो उस शुरत में भी वो stable pricing strategy को follow up करते हैं to control the prices वो prices को control करने के लिए the second point in this regarding fair banking system strategy अब दूफरा जो है उनका monetary policy बनाते हुए वो यह है कि वह fair banking system के कहीं पर कोई corruption नहीं होने चाहिए आपके जो customer banking के जो आपके bank के अंदर आते हैं उनका on merit काम होना चाहिए तो वो एक fair strategy यूज़ करते हैं जिसको हम fair banking system strategy भी कैफ़कते हैं उसके पर यह वो अपने bank की जो day to day operations है उसको neat and clean बनाते हैं और उसको fair बनाते हैं the second third one is unique payment system strategy वो unique payment system लेकर आ रहे हैं अपने customer को facilitate करने के लिए देखें आगर हम कोई आज से 15-20 साल पीछे चले जाएं banking factor के अंदर तो उस वाकर जो payment का system था वो यह था कि check के through आपको payment होती थी लेकिन अगर आज की हम बात करते हैं तो उसके अंदर जो है आपको जो payment है वो कार्ड के through हो रही है different और भी mods available है जिनके थुरू आप payment कर सकते हो तो वो unique payment system provide कर रहे हैं और यही एक उनकी strategy है stable market economy अब ना फिरफ वो banking sector को stable रखते हैं बलके पूरी economy जो है उसको stable रखते हैं और उसके वर यह monetary policy बनाते हैं उसके बाद है the effectiveness of banking system यह उपर हमने पढ़ा है एक fair banking system strategy यह भी बिल्कुल उससे मिलता जुलता है कि वो जो उनके banking के जो operations है day to day उसको बड़ा effective बनाने की कोशिश करते हैं और उनकी कोशिश ही होती है कि जो उनके customer है उनका on merit जो है वो काम हो जाए और वो व्यादा फे व्यादा customer को facilitate करते हैं और उससे जो है उनका जो banking system है वो और व्यादा effective होता है तो इस तरीके से जो है वो state bank of Pakistan और जो आपका European bank है वो अपनी market को जो है वो फ्टेबल रखता है और monetary policy बनाते हुए in-fit strategy को भी उनके अंदर शामिल करता है तो दोस्तों यह है हमारा gdb mgt fix o4 का banking management of financial institutions का मुझे उमीद है आप लोगों को idea मिल गया होगा आइप से idea लेके अपना gdb बना सकते हैं दोस्तों last में वही request के आप लोग मेरे दूसरे channel teachers online पे जाईए जिसका URL आपको नज़र आ रहा होगा www.youtube.com slash teachers online for you पे वहाँ पे आपको cf101, mgt101, mgt201, mgt201, html और बहुत फारे subjects के lectures अवेलेबल हैं आप उन से भी फाइदा उठाईए दोफ्तों मिलते हैं अगली किसी assignment solution के साथ या gdb solution के साथ उफकत तक के लिए मुझे जावत दीजिए thank you very much दोफ्तों अलाहाफिव